मेरा नाम सुमय सिंग राजप्रवित है और आज के वीडियो में हम देखेंगे फाइनल येर आई टी में इंपोर्टन्स ओफ एसे नेमर ठीक है तो अभी दू दिन बाद पेपर है तो ये इंपोर्टन कोश्यन है कि इतना कर लिया तो पास्ता आराम से हो जाओगे तो चलो स्टार्ट करते हैं तो जो सबसे पहला और तो मोस्ट इंपोर्टन चीज अगर आपको छोड़ दी नहीं है वह सम इसको डिस्क सम कह सकते हो तो ये दस मांस का आता है पहले कोशन में तो इसके जो सलूशन से ये सम के जो अब तक आया है वह मैंने नीचे एक पीडिये बना के दिया हुआ है ताकि आप उसके सलूशन देख पाऊ ठीक है तो सवाल कुछ इस तरह से आता है कंसिरे डिस्क इंपूर्ट आउपूर्ट सिस्टम इन वीच आयो रिक्वेर्स आयो रिक्वेर्स अराइज अड़ेट ऑफ टूहन्रेड आयो पीएस सर्विस टाइम आर 45% यह कुईशन आता है इतना क्लिए हो गया तो इसको करके ही जाना सबसे भलेगर में कोई चाप में ले रहा तो यह समक यह अऊ"- fine solve इंप्लिमेंट आई एलम फॉर स्टोरेज मेनेजमेंट सिस्टम और इसके बेनेफिट्स ओफ आयलम इंफर्मेशन लाइफ साइकल मैनेजमेंट तो भाई वह पहला कोईशन है अगर आपने सम कर लिया उसके साथ यह कर लिया तो बस भाई तो यह कभी पांच मास के लिए कभी दस मास के लिए पूछते हैं ठीक है और यह आफिर उसके साथ कभी रेड का सम देंगे तो अब आया का ब्लॉग डायराम सबसे पहले याद के लो ताकि उसके बेस पे इस चीज़ को एक्स्पेंड कर सोको फिर आ जाता है फूर्थ क्वेशन वह है एक टाइप की टोपलोजी है तो यह अगर पूचा से पांच मांस के लिए तो पूचा रहेगा लेकिन अगर दस मांस के लिए पूचा तो साथ में पूचेंगे एफसी प्रोटोकॉल स्टाइग भी पूचते हैं फिर आ जाता है नेक्स्ट कोईशन वह है आईपी स्टोरे स्टेंडर्ड जो पांच मांस से लिए पूचते है या फिर पूचेंगे एक स्ट स्टेंड इनको फटाफट कर लो तो क्या पूचते है और यह पांच मांस के लिए पूचा गया तो अकर दस मांस के लिए पूचा तो साथ में ये भी पूचते हैं और ब्लॉक लेड एं फाइल लेड बेड स्टोरे विश्य एचन तो यह दोनों वाई important भी है और easy भी है, तो इसको पहले कल रहा है, उसके बाद आजाते है, explain BC life cycle with example, तो यहाँ पर BC stand होता है, business continuity life cycle के लिए, और उसके साथ अगर यह 5 मांस के लिए पूछेंगे, कभी 10 मांस के लिए पूछ रहे हैं, अब आजाते next question पे, जो है, explain rate label with the comparison of all rate labels, तो यह easy है, थोड़ा सा लंबा है, थोड़ा सा लंदी है, लेकिन यह हो जाएगा, समझ रहो, तो इसको भी फटाफट कर लेना, उसके बाद आजाते explain component of information system and its type, तो यहाँ पे आपको पहले पूछा list करना है, ठीक है, तो 10 marks के लिए easy चीज़ है, उसके बाद आजाते 5 marks का question है, document surrogate, तो यह 5 marks के लिए आता है, उसके बाद आगे बढ़ते, उसके बाद 5, यह document surrogate हो गया और यह वाले question है, यह last के short note के लिए याद रोखो भाए, क्योंकि यह वाले चीज़े cover कर लेते, जो zone bit recording, उसक में जादा sums नहीं, एक के type का sum है, तो अभी इसमें कैसे attempt करना है, क्या attempt करना है, तो मैंने एक video बढ़ना है, how to attempt paper, तो नीचे मैंने description में उसकी link दी गई है, तरीके से बताया गया है, कि कौन सी चीज़े करनी है, और कौन सी चीज़े नहीं करनी, क्या mistake करते है, तो जरूर वीडियो देखो, ताकि आपको एक idea आजाए, exam के पहले वो वीडियो देखो को तो जादा अच्छा एगा, एक idea आजाए, कि हाँ भाई, paper कैसे attempt करना है, तो I hope भी वीडियो आपको अच्छा लगा रहेगा, तो शेर करो अपने सारे दोस्तों को जो अपनी तरह last moment पे लगाने, वोगाने, वो घूर थेर वर से कर ला एकाणे माई. वगाने में। नह स्याक्टन गयो ओना cho